2 को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, केवल CJI chief justice of India जो राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति का पद नाम रखते हैं। देखो राष्ट्रपति आर्टिकल किसमें, ये आर्टिकल 52 में, और राज्यपाल किसमें, तो देखो 52 हो गया आर्टिकल राज्यपाल, ये 163 में, एक सौ तिरसठ में क्या है राज्यपाल, आर्टिकल 163, इसमें क्या है राज्यपाल। एम हिदायतुल्ला, ये क्या थे, राष्ट्रपति के केवल ऐसे सीजेआई हैं जो राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में पदनाम रखे थे। एम हिदायतुल्ला, एम हिया हिदायतुल्ला, ठीक है, एम हिदायत है, हिदायत, हिदायतुल्ला, एम हिदायतुल्ला एक ऐसे सीजेआई हैं जो राष्ट्रपति के जगह पे उनका पदनाम ग्रहण किए थे। एक और केवल सीजेआई <clears throat> जो राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति का पद नाम रखते हैं। उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रपति के इस्तीफे की रिपोर्ट किसको दी? देखो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को इस्तीफा देता है और राष्ट्रपति किसको इस्तीफा देता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या फिर ये उप राष्ट्रपति को, ठीक है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को देता है इस्तीफा और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देता है, वाइस वर्सा, ठीक है। तो इस्तीफा किसको देते हैं, ये लोकसभा स्पीकर को। उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रपति के इस्तीफे की रिपोर्ट किसको दी? अब राष्ट्रपति इस्तीफा दे दिया, इसकी रिपोर्ट वो किसको देगा, तो लोकसभा स्पीकर को। लोकसभा स्पीकर, लोकसभा किसमें, आर्टिकल 81 में, और लोकसभा स्पीकर किसमें, ये आर्टिकल 93 में। लोकसभा स्पीकर, लोकसभा स्पीकर किस आर्टिकल में, आर्टिकल 93। नेक्स्ट, संपत्ति का अधिकार, इसको 301 कानूनी, अ, संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार, अ, बना दिया गया ना, वित्तीय अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया। ये 1978 का था। किस वर्ष हुआ? 1978 में। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से अधि-, सलाह लेने का अधिकार है? सर्वोच्च न्यायालय से यानी सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेता है। सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल में बताया था ना, चौबीसों घंटे सुप्रीम कोर्ट में न्याय अवेलेबल होता है, आर्टिकल 124। आर्टिकल 124 क्या है सुप्रीम कोर्ट के लिए, हाई कोर्ट के लिए 214, आर्टिकल 214।
और सुप्रीम कोर्ट के लिए हो गया 124। तो ये 143 है, आर्टिकल 143। आर्टिकल 143 क्या कहता है? राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से सलाह देने का परमिशन देता है। और याद करने का तरीका, तो राष्ट्रपति तो आर्टिकल 52 में होता है ना, 52 में होता है राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। और सर्वोच्च न्यायालय से क्या ले रहा है? सलाह ले रहा है, सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले रहा है। तो ये 41 43 हो गया। आर्टिकल 143 के तहत क्या करता है? राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेता है। भारत के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई के सेवानिवृत्ति की आयु कितनी होती है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सेवानिवृत्ति यानी रिटायरमेंट की timing, retire, R E T I R E, retirement age क्या होती है? 62 ईयर्स होती है, बासठ साल कि पैंसठ साल होती है, पैंसठ साल होती है। बासठ साल किसकी होती है ये भी इम्पोर्टेंट है। मुख्य चुनाव आयुक्त के कार्यकालों की शर्त क्या है? छः इयर्स। देखो एक होता है राज्यसभा का सदस्य जो कि 79 80 में है ना, राज्यसभा 80 में है। सरला से याद किए थे ना, सरला नहीं 79, संसद 79 में है, राज्यसभा 80 में है और लोकसभा 81 में है। तो राज्यसभा के जो सदस्यों का कार्यकाल होता है ये भी छः साल का होता है। वैसे ही मुख्य चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इसका भी कार्यकाल छः साल का ही होता है। इलेक्शन कमीशन किसमें है? इलेक्शन कमीशन आर्टिकल एक सौ तीन सौ चौबीस में है। आर्टिकल 324 में क्या है इलेक्शन कमीशन। नेक्स्ट, पंचायती राज। तो पंचायती राज किसमें है? एलेवेंथ अमेंडमेंट में, तिहत्तरवें अमेंडमेंट में है ना, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में। पंचायती राज सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में और पार्ट किसमें है? पार्ट इलेवन, पार्ट ग्यारह में। और आर्टिकल क्या है? Article two forty three, two four three हो गया पंचायती राज के लिए। तो अमेंडमेंट क्या हो गया? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट। आर्ट पार्ट क्या हो गया? पार्ट ग्यारह। आर्टिकल क्या हो गया? टू फोर्टी थ्री। और पंचायत आर्टिकल फोर्टी में होता है। थ्री फोर्टी थ्री में क्या है आर्टिकल? थ्री फोर्टी थ्री में राज्य भाषा। और वन फोर्टी थ्री में आपको अभी अभी बताएँ कि राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेता है। तो ये 2 अक्टूबर अट्ठारह सौ 1859 को पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किया गया था। 1959, 18 नहीं है, 1959, 2 अक्टूबर जो कि गांधी जी का जन्मदिन, जन्मतिथि है, 2 अक्टूबर, ठीक है, 1959 को पंचायती राज का उद्घाटन या फिर घटन, गठन किया गया था। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का गठन किया गया था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य में विधानसभा के गठन का प्रावधान है? राज्य में विधानसभा, देखो लोकसभा, सरला का ट्रिक बताया था ना, स र ला, 79, 80 और 81। उसी तरह राज्य में क्या होता है? विधानसभा और विधान परिषद, लिख लो सभा और परिषद। तो विधानसभा किसमें है? 169 में। विधान परिषद किसमें है? 180 में। 160 और क्या होता है? संसद, विधानसभा होता है ना, विधान परिषद होता है। तो 168 में हो गया ना विधानसभा। 168 में क्या हो गया? विधान सभा। 169 में क्या हो गया? 168, 169 और 170 होता है। विधानसभा, विधान परिषद, ऐसे होता है ना। तो ये पहले विधानसभा याद कर लो। 168 क्या होता है? विधानसभा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और शक्तियों के बारे में बताता है? नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, comptroller and auditor general, इसके पावर्स को बताता है। ये क्या हो गया? आर्टिकल 149। आर्टिकल 149 महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और शक्तियों के बारे में बताता है। तो महालेखा परीक्षक हो गया और नियंत्रक हो गया, इन दोनों की कर्तव्यों और शक्तियों के बारे में 149 बताता है। अगेन 143 के बारे में बता देती हैं। ये क्या था? 143 से में राष्ट्रपति क्या ले रहा था? सुप्रीम कोर्ट से परामर्श ले रहा था। सुप्रीम कोर्ट से परामर्श।
नेक्स्ट, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत हुई थी? 148। तो ये तो इजी है ना, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति एक आर्टिकल किसमें है? आर्टिकल 148 में। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति ये आर्टिकल 148 में। और एक सौ उनचास में क्या है? एक सौ उनचास में इनकी कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। पहले तो ड्यूटी होगा ना, उनको पहले नियुक्ति की जाएगी, फिर उनकी क्या होगा, कर्तव्यों का जिक्र किया जाएगा। कर्तव्यों का वर्णन बताया ना 149 नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के, और इनकी नियुक्ति 148 में। तो ये पूरा कंप्लीट हो गया। रिवाइज कर लो फटाफट। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य यह किसमें है? 149 में कर्तव्य है, लेकिन नियुक्ति किसमें है? नियुक्ति है 148 में। अगेन नियुक्ति के बारे में बताया था कि नियुक्ति पहले नियुक्ति करोगे 148 में, और कर्तव्य क्या हो गया 149। यहाँ पे है भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियों के बारे में 149 बताता है। तो 149 क्या बताता है? कर्तव्यों और शक्तियों के बारे में। राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से परामर्श लेता है, ये आर्टिकल 143 में। विधानसभा किसमें है? आर्टिकल 168 में क्या है? विधानसभा। पंचायती राज गठन किया गया था 2 अक्टूबर गांधी जी के जयंती के दिन उन्नीस सौ उनसठ में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। फिर ये बताया था कि मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छः साल का होता है। जैसे राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने होता है? छः वर्ष का। सीजेआई की नियुक्ति, रिटायरमेंट एज क्या है? Sixty five years. High court supreme court बताया था ना कि सुप्रीम कोर्ट में ट्वेंटी फोर आवर्स न्याय मिलता है। फिर हम बताए थे कि सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस लेने का राष्ट्रपति, ये one fifty, one forty three हो गया। आर्टिकल 52 में क्या था? राष्ट्रपति था। अब चलते हैं अलजेब्रा के क्वेश्चंस पे। अलजेब्रा के क्वेश्चन से इज इक्वल टू व्हाट, इसकी वैल्यू किसके इक्वल है? ये क्वेश्चन सी डी एस दो हज़ार बाईस का है। तो एक फॉर्मूला हम तुम लोगों को बताए थे, फॉर्मूला क्या है? इस क्वेश्चन में एक, एक तो फॉर्मूले से हो जाएगा कि ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर बराबर A square minus B square का होल स्क्वायर। यहाँ से आप कॉमन लेंगे तो इस फॉर्मेट में आ जाएगा और डिनोमिनेटर में भी वही है, ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा। अगर नहीं कैंसिल आउट होता है तो पहले यहाँ थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो। देखो यहाँ ऊपर एक्स स्क्वायर कॉमन मिल रहा है ना, तो एक्स स्क्वायर ले लिए, उसके बाद जो भी वैल्यू आई वहाँ पे वैल्यू पुटिंग इस्तेमाल कर लो। इस तरह क्वेश्चन में आप वैल्यू पुट कर सकते हैं क्योंकि ऑप्शन अलग अलग है। तो वैल्यू पुट कर दो, एक्स की वैल्यू वन पुट करते हो तो वन माइनस चौबीस प्लस एक सौ चौवालीस कितना हो गया, चौबीस कर्म करोगे तो एक सौ बीस, वन टू वन ऊपर हो जाएगा। चौबीस कर्म कर, कम करोगे तो एक सौ बीस और एक एक सौ इक्कीस, बारह एक तेरह, तेरह प्लस फोर रूट थ्री, और ये क्या हो गया, <clears throat> यहाँ से टू रूट थ्री निकल जाएगा ना, तो तेरह चाहिए तो बारह और एक तेरह होता है। वन मल्टीप्लाई बाई इसको दो को अंदर ले जाओगे तो तीन चौक बारह हो जाएगा ना, चार को अंदर ले जाओगे तो रूट थ्री के अंदर तो ये बारह हो जाएगा, रूट ट्वेल्व। तो ये पूरा वैल्यू क्या है, रूट ट्वेल्व प्लस वन का होल स्क्वायर है, रूट ट्वेल्व प्लस वन का होल स्क्वायर है। ये क्या है, इसको जब तुम करोगे होल स्क्वायर में तो वन प्लस दो दूनी के चार तीन बारह, ट्वेल्व माइनस माइनस में आएगा ना, two multiply by what, two root three. तो इसको तो लिख सकते हो ना one minus twelve root twelve का होल स्क्वायर, या फिर रूट ट्वेल्व माइनस वन, क्योंकि रूट रूट ट्वेल्व क्या बड़ा वैल्यू है, रूट ट्वेल्व माइनस वन का होल स्क्वायर। अब इन दोनों को A square plus B square break करोगे तो बारह में से एक गया, ग्यारह हो गया, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बच जाएगा। एक्स स्क्वायर हम लोग कॉमन लिए थे ना, तो एक्स स्क्वायर बच गया, बाकी मैं वैल्यू पुटिंग कर दिया था मैंने ताकि क्वेश्चन सिंप्लीफाई हो जाए। तो देखो कितना इजीली हो गया क्वेश्चन। अगर सपोज करो एक्स की जगह मैंने वन पुट किया इसमें, एक और चीज़ एक्स की जगह क्या पुट किया है वन। अब मान लो यहाँ भी वन पुट करते तो भी तो क्या ही आ जाता, वन ही आता आंसर। यहाँ वन पुट करते तो वन आ जाता। वन किसमें है, सिर्फ फर्स्ट ऑप्शन में। ए प्लस बी की वैल्यू चौबीस है, ये भी इजी है। टू ए बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू ए बी की वैल्यू चार से डिवाइड कर दो, चार छः का चौबीस, चार चौका सोलह, बस ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B, यही तो बताना होगा। थ्री कॉमन ले लोगे तो A square plus B square हो गया। इन दोनों से A square plus B square क्या हो गया, इसको होल स्क्वायर करते हो तो चौबीस का स्क्वायर होता है five seventy six, sum of ये हो गया A square plus B square plus two A B होता है, ये माइनस चौंसठ कर दो, पाँच सौ बारह हो गया ना, पाँच सौ बारह का तीन गुना कर लो, थ्री मल्टीप्लाई बाई पाँच सौ बारह, यूनिट डिजिट पे सिक्स आ जाएगा, और तीन पाँच पंद्रह, अब बारह तीन छत्तीस। ये भी इजी क्वेश्चन है। इसकी वैल्यू दिया है ना, यानी फोर एक्स का whole square plus seven y का होल स्क्वायर। अगर एक्स वाई की वैल्यू पता चल जाए तो भी आप निकाल सकते हो, यहाँ से हम लोग निकालते हैं। Four x minus seven y इसका होल स्क्वायर और four x plus seven y इसका होल स्क्वायर, यानी ए प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला बताया ना, फोर ए बी होता है, यहाँ भी वही रख दो फॉर्मूला। तो फोर ए की वैल्यू क्या है, फोर एक्स है ना, और बी की वैल्यू क्या है, सेवन वाई है। तो क्या हो गया, चार चौका सोलह, सात एक सौ बारह, वन हंड्रेड एक सौ बारह एक्स वाई, ठीक है। अब इसकी वैल्यू तो आपको पता है, इसकी वैल्यू ग्यारह है तो एक सौ इक्कीस हो गया, और इसकी वैल्यू नहीं पता, मान लो के है, के स्क्वायर हो गया, और एक्स वाई की वैल्यू आठ है तो यहाँ आठ दूना बारह आठ छियानवे, और इसको वन टू वन को ऐड करोगे तो छः एक सात हो जाएगा, नौ दो ग्यारह एक, आठ एक नौ एक दस, आठ एक नौ एक दस हो गया ना, इसका अंडर रूट जाएगा। ये कि, इस किसकी वैल्यू है, सात है, तो यूनिट डिजिट पे क्या होगी, किसके स्क्वायर के लास्ट डिजिट में सात होता है। तो एक तो इन जनरल मेथड ये कि बच्चे फटाक से ऐसे अप्लाई करते हैं, लेकिन ये देखो काफ़ी कैलकुलेटेड हो गया, यहीं से समझ में आ रहा है आपको कि कैलकुलेटेड जा रहा है। तो आप इन जनरल लगा दो, आपको इसकी वैल्यू पूछे बताई गई बताना है ना, आप इसका होल स्क्वायर कर दो तो sixteen x square plus forty nine y square minus में आ जाएगा, वैल्यू पुट कर देना, इसका होल स्क्वायर करोगे तो ये दोनों साइड का होल स्क्वायर हो जाएगा ना, तो ये फिर वैल्यू क्या हो जाएगी, sixteen x square plus forty nine y square, हमको यही वैल्यू चाहिए ना, और minus two multiply by forty four x और सेवन वाई, इसकी वैल्यू एक्स वाई की वैल्यू दी गई है, चूँकि एक्स वाई की वैल्यू क्या है आठ, एक्स वाई की वैल्यू इक्वेशन में दे दी गई है आठ है क्वेश्चन में, बस पुट किए, इसको उधर ले गया, चार दूना का आठ सत्ते छप्पन और आठ पचे चालीस चार सौ, आठ छः अड़तालीस ऐड कर दो, इन तीनों को ऐड कर दो तो पूरी वैल्यू क्या निकल के गई फाइव सिक्सटी नाइन, यही आंसर होगा फाइव सिक्सटी नाइन। ये इजी क्वेश्चन था। इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर सोलह, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, अच्छा four x square plus twelve x plus forty, four common ले लो, x square plus three x plus दस, एक्स की वैल्यू पता चल जाए तो आप निकाल सकते हो। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। सपोज करो यहाँ से मैं एक्स स्क्वायर निकालता हूँ प्लस, तो टू एक्स स्क्वायर हो गया दोनों से, plus one plus four plus यहाँ टू एक्स है और यहाँ क्या है, दो दूनी के चार, फोर एक्स है और उधर सोलह है, तो चार और दो छः, सिक्स एक्स हो गया। यहाँ टू एक्स स्क्वायर प्लस चार और एक पाँच हो गया, ग्यारह हो गया ना इधर, चार और एक पाँच, इधर हो गया ग्यारह। हमको ये चाहिए था कि दस मिल जाए या फिर टू टू बाई एल, इसको बाई टू कर दोगे तो x square plus three x की वैल्यू निकल गई। यहाँ से x square plus three x की वैल्यू क्या हो गई, एलेवन बाई टू, यही वैल्यू उठा के यहाँ रख दो तो ग्यारह eleven by two plus ten, ठीक है। और बाहर क्या है, चार है, चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ग्यारह दूना बाईस हो गया प्लस चालीस हो गया, आंसर क्या हो गया, sixty two. A plus B की वैल्यू दे दी गई है पी, ए प्लस बी की वैल्यू क्या दी गई है, पी। ए बी की वैल्यू क्या दी गई है, क्यू, तो ए की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर बता दो, A square plus B square क्या हो जाएगा, प्लस टू ए बी, इसकी वैल्यू हो जाएगी पी स्क्वायर, और यहाँ से टू ए बी को उस साइड ले जाओगे तो माइनस टू पी क्यू हो जाएगी ना, टू क्यू हो जाएगी। अगेन इसका होल स्क्वायर करोगे तो ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus twice of A B का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू हो जाएगी P square minus two Q का होल स्क्वायर। उसको उस साइड ले जाओगे क्योंकि प्लस हो गया ना, तो पी की power four plus four Q square minus दो दूनी चार फोर पी स्क्वायर क्यू, और ये उधर गया है प्लस माइनस टू ए बी की वैल्यू क्या है, क्यू है, टू क्यू स्क्वायर, तो पी की power four plus two Q square, क्योंकि ये दोनों कम हो जाएगा, minus four P square Q, ये वैल्यू आएगी। चेक करो किसमें है, minus four P square Q plus two Q square, ये आंसर हो गया। एक्स वाई की वैल्यू वन है, X Y multiply X Y minus two की वैल्यू ये एक्स की power four, X square plus Y square plus two X Y, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, इसका होल स्क्वायर कर दो। और यहाँ देखो एक्स वाई, ऐसा करते हैं एक्स वाई को के मान लो, तो के, के माइनस टू की वैल्यू क्या हो गई बारह। अब क्या रखोगे तो बारह हो जाएगा, छः दूना बारह हो जाएगा। अगर यहाँ छः रखते हो तो यहाँ छः माइनस दो चार हो जाएगा, यहाँ पे मैंने सिंपली स्क्वायर करते हुए, क्योंकि मेरे को ये पावर फोर चाहिए ना, तो बस कुछ नहीं करो, स्क्वायर कर दो, x square plus y square इसको किए तो वन हो गया, उसको उस साइड ले जाकर फिर अगेन स्क्वायर कर दो, पावर फोर में निकल गया, फिर इसको सिंप्लीफाई करो, एक्स की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर बराबर one plus two x square y square minus four x y, ये वैल्यू निकल गई। यहाँ से टू एक्स वाई कॉमन ले लोगे तो एक्स वाई माइनस टू, अब देखो इसकी वैल्यू दी गई है x y x y minus two की वैल्यू बारह है, तो बारह दूना चौबीस हो गया, two multiply by twelve plus one, और इसकी वैल्यू क्या होगी पच्चीस, बारह दूना चौबीस और एक पच्चीस आंसर। रूट एक्स की वैल्यू क्या है, root three minus root five, तो x square minus sixteen, x square minus sixteen x plus six की वैल्यू बताओ। अब देखो एक्स स्क्वायर चाहिए, यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, स्क्वायर करोगे तो three plus five minus twice of under root three multiply by under root five, यानी पाँच तीन eight minus two multiply by fifteen हो जाएगी, करेक्ट। एक्स की वैल्यू, एक्स स्क्वायर की वैल्यू बताओ यहाँ से, तो इसका स्क्वायर किए तो इन इसका अगेन स्क्वायर करना पड़ेगा, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, अट्ठाईस चौंसठ प्लस पंद्रह चौका साठ माइनस आठ दूना का सोलह दूना बत्तीस, thirty two under root fifteen, यही हो जाएगा ना। टू ए बी, दो दूनी के चार, चार बटे बत्तीस अंडर रूट पंद्रह, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकल गई, ये ऐड करो तो क्या हो गया चार छः छः बारह माइनस बत्तीस अंडर रूट पंद्रह, और यहाँ से एक्स की वैल्यू पता ही है eight minus two root fifteen, value रख दो, एक सौ चौबीस माइनस बत्तीस रूट पंद्रह माइनस सोलह है ना, ये क्या है eight minus two root fifteen plus छः, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस माइनस वन टू एट, आठ दूना और सोलह दूना बत्तीस, थर्टी टू पॉजिटिव में जाएगा, रूट पंद्रह प्लस छः, एक सौ अट्ठाईस से कैंसिल हो गया, माइनस चार, छः में से चार गया दो। हर बार क्वेश्चन लिखने के ज़्यादा स्टेप्स की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली सॉल्व कर लो। एक्स की वैल्यू ये दे दी गई है, पावर फोर में वैल्यू चली गई, अब तो ये बड़ा हो जाएगा कैलकुलेशन, तो इसको भी होल्ड रखो, इसका मैं ट्रिक बताता हूँ। इसकी वैल्यू भी वही चीज़ है, पावर में लॉन्ग पावर चली जा रही है। इन सब का अभी मैं ट्रिक बताता हूँ कैसे सॉल्व करना है। अब चलते हैं ज्योमेट्री के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक त्रिभुज दे दिया है, उस त्रिभुज की दो एंगल दे दिए, तीसरा एंगल निकाल सकते हो, एक साइड दे दिया है, तो पूछा बी सी, तो ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, sine A upon A, sine B upon B, sine C upon C, sine law होता है, इसकी वैल्यू क्या होती है टू ट्वाइस ऑफ आर। ये आर क्या है, आर है रेडियस ऑफ सरकम सर्कल, ठीक है, ये अप्लाई कर दूँ।
ए एंगल के सामने की साइड क्या हो जाएगी, अपने मन से कोई भी ले लो, ए के सामने की साइड जो हो जाएगी वही बी के सामने की साइड हो जाएगी। देखो ये बी सी दिया है, मान लो ट्रायंगल ए बी सी में ए के सामने की साइड क्या होती है, एंगल ए के सामने की साइड बी सी होती है ना, बी एंगल के सामने की साइड ए सी है। मतलब जो भी एंगल है, सपोज करो ये ट्रायंगल ए बी सी है, एंगल सी के कॉरस्पॉन्डिंग सी, बी के कॉरस्पॉन्डिंग बी, ए के कॉरस्पॉन्डिंग ए। अब देखो ए के सामने की साइड बी सी है ना, इसमें ए नहीं आ रहा है, बी के सामने की साइड में ए सी है, इसमें बी नहीं आ रहा है, और सी के सामने की साइड बी ए है जिसमें सी नहीं आ रहा है। बस ऐसे याद कर लो। तो एंगल ए दिया है ना तीस, तो साइन तीस की वैल्यू क्या होगी, वन बटा एक बाई दो, साइन थर्टी की वैल्यू होगी वन बाई टू, और बी सी की वैल्यू दे दी गई नहीं बताना है, मान लो इसकी वैल्यू एक्स है, और डी के आगे ए सी की वैल्यू दी गई है, यानी साइन ये बी एंगल की वैल्यू दी गई, एंगल बी की वैल्यू क्या है पैंतालीस, वन बाई रूट टू, और बी सी की वैल्यू क्या है थ्री रूट टू। तो बस यहाँ से रूट टू हो गया ना, तो ये रूट टू ये रूट टू कैंसिल आउट हो जाएगा। कैसे कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे इधर तो रूट टू कैंसिल हो जाएगा, थ्री बच जाएगा, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी three, three centimetre. P Q P R बराबर क्यू एस है, देन थीटा की वैल्यू बताओ। एक कोई triangle in a given figure, अच्छा इस फिगर में पी आर बराबर क्या है, ये पी आर बराबर क्यू एस है, ये क्यू एस है, बाकी डायग्राम दे दी गया, ये बेसिकली साइन ला अप्लाई करने वाला था। साइन ला अप्लाई करो, वैल्यूज में ये वैल्यू थीटा दे दी गई है, ये 110 माइनस थीटा हो गया क्योंकि ये 70 डिग्री दी गई थी। तो बस अच्छा इन दोनों एंगल्स का सम क्या होगा, इनका और इनका sum, this angle plus this angle ये होगा ना आउटर एंगल, तो ये 70 है तो ये 40 होगा, ये 30 होगा, क्यों, या तो 40 होगा या 30 होगा। दूसरी चीज इन दोनों का सम क्या होगा, ये आउटर एंगल, तो इन दोनों का सम करोगे तो 110 डिग्री होगा, सम करोगे तो 110 आएगा ना, ये एंगल क्या हो जाएगा 110। वैसे भी ये एंगल 180 से कम करोगे, 70 से कम करोगे तो 110 ही होगा। ये हो गया 110। बस इसमें साइन अप्लाई करना। ये वाला देखो, एक समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी, बी पर 90 डिग्री का एंगल है, ए बी सी में बी पे क्या है 90 डिग्री का एंगल है। डी त्रिभुज ए बी सी के अंदर एक बिंदु है, कोई पॉइंट है डी, पी और क्यू डी से खींचे गए लंबवतों के पैर ए बी पर, ए बी पर क्या है पी है और ए सी पे क्या है क्यू है, ए बी सी के पैर हैं, ए पी की वैल्यू दे दी गई है ए, ए क्यू की वैल्यू दे दी गई है बी।
ये देखो, इसी तरह से ये अगला क्वेश्चन देख लो। P Q R S, P Q और आर में पी एस का इंटरनल एंगल, पी का इंटरनल एंगल बाइसेक्टर है ना पी एस, पी का इंटरनल एंगल बाइसेक्टर है ना S. Internal angle bisector opposite sides को इक्वल रेशियो में डिवाइड करता है। चार से इसको काटोगे तो चार चौका सोलह, चार पच्चीस बीस, चार छक्के चौबीस, चौदह चौका छप्पन हो गया ना, चार एक में चार, दो पाँच दस, दो सात चौदह, तो फाइव रेशियो सेवन में डिवाइड करेगा इसको। ये फाइव हो गया, ये सेवन हो गया। अब देखो क्या कह रहा है, क्यू आर की वैल्यू देगी नाइन पॉइंट सिक्स, सात पाँच बारह की बारह बटा छियानवे, ये पॉइंट एट से मल्टीप्लाई कर देना। तो एस आर की वैल्यू पूछा है तो सात मल्टीप्लाई बाई पॉइंट एट, सात बटा छप्पन, five point six answer. A B C इस क्वेश्चन में क्या था, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर। सपोज करो ए का इंटरनल एंगल बाइसेक्टर क्या है, ए बी सी, ये क्या है मान लो डी है, तो सी के सामने की साइड स्मॉल सी होगी, बी के सामने की साइड स्मॉल बी होगी, तो इसको सी रेशियो बी में डिवाइड करेगा, सी इज टू बी में। ये जो तो पूरा बी सी होगा ये सी इज टू बी में हो। अगला क्या कह रहा है, ये भी वही चीज़ है, ए का समद्विभाजक है, ए बी सी दे दिया, ए का समद्विभाजक पूछ रहा है, दिया ए का समद्विभाजक है कोई, ठीक है, मान लो ये डी है, ए बी की वैल्यू पाँच है, ए सी की वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव है, दस मल्टीप्लाई कर लो इसमें पच्चीस पर, तो ये क्या हो गया, रेशियो जब काटोगे तो पचास और पचहत्तर का, तो पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तीन पचहत्तर, ये दो रेशियो तीन में जाएगा। बी सी के मध्य बिंदु डी के, अच्छा बी सी की वैल्यू दस है तो इस दो दूनी चार हो गई और दो तीन छः हो गई। क्या पूछा है, बी सी के मध्य बिंदु से डी की दूरी बताओ, बी सी के मध्य बिंदु से डी की दूरी, ठीक है, तो ये बी आई ए सी, ठीक है, ये हो गया बी, ये हो गया सी, इसका मध्य बिंदु क्या हो गया, फाइव हो गया ना, क्योंकि पूरा लेंथ दस है तो इसका आधा पाँच हो गया, इससे दूरी पूछ रहा है। अब बी डी की वैल्यू तो चार है, यानी डी ये वैल्यू चार है ना, तो ये वैल्यू कितनी हो गई, एक हो गई। पोजिशनिंग देखना, इसीलिए फिगर बनाया। ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, कोई समकोण त्रिभुज होगा, बी समकोण है, ए बी और सी। ए सी एक बिंदु है जैसे कि ए डी बराबर बारह, ए सी पर एक बिंदु है ए डी बराबर बारह, ये बारह है। अब क्या कह रहा है, कह रहा है सी डी बराबर सोलह, ये सोलह है। बी डी त्रिभुज ए बी सी को समद्विभाजित करता है। B D A B C को समद्विभाजित, यानी बी को समद्विभाजित करता है ना बी डी, ये बी समद्विभाजित करता है। तो ये चार तीन बारह, ये थ्री रेशियो हो जाएगा, ये चार चौका सोलह, फोर रेशियो हो जाएगा। ए बी सी का परिमाप पूछा है, तो ये मान लो कि अगर थ्री रेशियो ये बारह ही हो और ये क्या हो सोलह हो, तो बारह सोलह कितना हो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना फिफ्टी सिक्स, अट्ठाईस दूना फिफ्टी सिक्स होना चाहिए। या फिर ऐसे कर लो कि मान लो ये, ये चार से डिवाइड किए थे, फोर में गया और थ्री में गया, ये, ये फोर में गया, ratio wise three ratio four में गया ना, तो इसको मान लो ये थ्री एक्स है, ये फोर एक्स है, थ्री एक्स का होल स्क्वायर फोर एक्स का होल स्क्वायर बराबर क्या होगा इसका स्क्वायर, सोलह बारह अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस का स्क्वायर कितना होता है six seventy six, seven eighty four होता है ना, आठ एटी चौंसठ, seven eighty four. X square और नौ और चार, नौ और सोलह पच्चीस हो गया ना, फाइव एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी सेवन एटी फोर, तो पाँच से डिवाइड करोगे, यही तो करोगे, तो फिर यहाँ से एक्स की वैल्यू निकलेगी, उसके बाद सॉल्व कर। अब यहाँ से पुट करोगे, ये देखो इसकी वैल्यू पच्चीस थी ना, पच्चीस, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी डिवाइड कर दोगे तो अट्ठाईस था, इसका स्क्वायर रूट कितना था अट्ठाईस। या तो आप कर सकते थे कि इसका स्क्वायर कर दो, इसको अगर नहीं भी करते आप तो ऐसे रहने दे दे तो भी हो जाता। ये अट्ठाईस का स्क्वायर था, इधर भी अट्ठाईस का स्क्वायर है, और यहाँ से फिर अट्ठाईस बटा पाँच हो जाता, और इसकी वैल्यू होती five point six centimetre. X की वैल्यू निकल गई फाइव पॉइंट सिक्स। तो बस अब ए बी सी परिमाप हो गया ना, ए बी सी का परिमाप क्या हो गया A B plus B C plus C है। ए बी और बी सी की वैल्यू क्या है थ्री एक्स और फोर एक्स है ना, तो सेवन एक्स प्लस अट्ठाईस सी ए की वैल्यू दी गई है अट्ठाईस सेंटीमीटर। अब बस यहाँ पे ऐड कर दीजिए सेवन एक्स की वैल्यू सात पाँच पैंतीस और सात छः बयालीस, फोर पॉइंट टू प्लस अट्ठाईस, sixty seven point two से डी ऑप्शन। कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है, अच्छा ये रेशियो है इंटरनल एंगल बाइसेक्टर से रेशियो है कि बी सी बाई ए होता है। मान लो आई क्या है इंटरनल एंगल बाइसेक्टर है, ए का इंटरनल एंगल बाइसेक्टर क्या है ए डी, बी का इंटरनल बाइसेक्टर क्या है बी ई और सी का क्या है सी एफ। ये स्टैंडर्ड नोमिनक्लेचर है, याद रखिएगा। ए का इंटरनल एंगल बाइसेक्टर क्या हो गया ए डी, सी का सी एफ और बी का बी ई। या तो ये इंटरनल एंगल बाइसेक्टर हो सकते हैं, मतलब मीडियंस बेसिकली इस, इसे क्या बोलते हैं मीडियंस ही तो बोलते हैं।
फिर कोई भी point D A B C पर जाएगा तो उसे ए डी होगा, ठीक है? मीडियन नहीं बोलेंगे। मीडियन होता है सेंट्रॉइड का। मीडियंस का पॉइंट ऑफ़ इंटरसेक्शन होता है सेंट्रॉइड। तो ये हो जाता है A I upon I D. A I upon I D बराबर क्या हो जाएगा? B C B plus C by A, ठीक है? B plus C by A, ये इसी पे है। ये दो क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन क्या था? पी क्यू आर में ये वैल्यू तीनों भुजाएँ दे दी गई हैं। क्यू का internal angle bisector P R T पर मिलता है, टी पर मिलता है पी आर, ठीक है? तो बस क्यू आई और I T पूछा है, क्यू आई और I T, तो क्यू आई क्या हो गया? दिस प्लस दिस, और I T क्या हो गया? फोर्टी एट। देखो I T forty eight के पास भी है, I T पूरा ही फोर्टी एट वाले में है ना, और क्यू आई क्या है? इन दो भुजाओं के पास है, तो फोर्टी नाइन और थर्टी फाइव यानी पी क्यू और Q R upon P R, forty nine thirty five upon forty eight, चौरासी बटा अड़तालीस, इक्कीस बटा बारह, सात बटा चार, ये आंसर हो गया। इसी पर सारी चीज़ें हैं। देखो ए बी सी भी है, ये भी वही है, बी सी नाइन है, ए बी सी की परिधि चौबीस है, अच्छा ए बी तो चौबीस कम कर दोगे, नौ कम कर दोगे इसमें तो क्या चौदह में से नौ गया पाँच, पंद्रह बाकी हो गया। A B plus B C की वैल्यू क्या हो गई? पंद्रह। अब देखो बी ए सी ये वाला एंगल का द्विभाजक ए डी है, ये टी है, तो A I upon I T, A I upon I D क्या हो गया? I D की कॉरस्पॉन्डिंग साइड क्या हो गया? Nine, A B plus B C हो गया, इसकी वैल्यू दी गई है ना पंद्रह, पंद्रह बटा नौ, तीन पाँच पंद्रह, तीन तीन नौ, फाइव रेशियो थ्री। ये भी वाला वही क्वेश्चन है, ये भी वही क्वेश्चन था ना। इसकी वैल्यू दे दी गई है, एक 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 चीज़ ये कि इसकी वैल्यू दी गई, एक चीज़ इसकी वैल्यू दे दी गई। अब देखो अपने मन से मान लो पी क्यू की वैल्यू ए है, क्यू आर की वैल्यू सी है और पी आर की वैल्यू बी है, ताकि आपको इस तरह से लिखने में आसानी हो। बार बार आप P Q, Q R, P R बड़ा बड़ा नंबर लिखोगे आप, तो A plus B by C, A plus C by B, ये दो चीज़ों की वैल्यू आपको दी गई है। अब A plus B plus C की वैल्यू क्या है?
इसमें तो आठ सात पंद्रह पैंतीस दस पैंतालीस है और उसमें क्या है, पाँच चार नौ है। तो ऊपर वाले में पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तभी तो A plus B plus C की वैल्यू ऊपर वाले में पाँच और चार नौ यूनिट थी ना, लेकिन यहाँ पैंतालीस है तो मल्टीप्लाई करके इक्वेट कर लो तो फिर वहाँ से ए बी सी की वैल्यू आपको पता चल जाएगी। ऊपर ए बी की वैल्यू होगी पच्चीस, सी की वैल्यू होगी बीस, यानी सी की वैल्यू होगी बीस, ए बी की वैल्यू होगी पच्चीस, बी की वैल्यू सत्रह है, तो ए की वैल्यू क्या हो गई, आठ सात पंद्रह, आठ हो गया। ये चीज़ हो गई। अब आप फटाक से इक्वेशन में पुट करो, आंसर निकालो, thirty seven is to eight answer होगा। और ये लास्ट क्वेश्चन, ये भी उसी तरह का है। समकोण त्रिभुज है ए बी सी जो बी पर समकोण है और इसका ए का एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर जो है वो डी पर, भुजा डी पर सी बी से मिलता है। ये बी नाइन्टी डिग्री था और बी सी पे डी पे मिल रहा है इसका एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर। ए का एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर क्या होगा, जब इसको एक आगे से किसी भी एक साइड को पकड़ो, एक ए का एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर ये होगा। अगर सपोज करो ए ए बी इसको बढ़ा दो, या तो इस साइड को बढ़ा दो या इस साइड को बढ़ा दो, इसको बढ़ाते हो तो एक उधर जाएगा और इसको बढ़ाते हो तो क्या होगा, ये एक्सटर्नल एंगल हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा साइड आगे चली जाएगी ना। तो ये हो गया एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर जो कि डी पे मिल रहा है बी सी को। बी सी की वैल्यू तो सात दी गई है, चौबीस और पच्चीस ट्रिपलेट बनता है। ए सी की वैल्यू पच्चीस है तो जानते हो ना, सात चौबीस का ट्रिपलेट बनता है पच्चीस के साथ। ये ट्रिपलेट वाला video मैं कवर कराया हूँ। बी डी की वैल्यू पूछ रहा है, तो बी डी की वैल्यू क्या होगी, तो एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर भी क्या करता है, ऑपोजिट साइड्स को उसी रेशियो में डिवाइड करता है। ये चौबीस है तो ये भी चौबीस होगा, क्यों, क्योंकि पूरी वैल्यू क्या है, ये ये पच्चीस है तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग साइड ये पच्चीस हो जाएगा पूरा। अब ये पच्चीस होगा तो ये चौबीस होगा, ये एक होगा, क्योंकि सात रेशियो के डिवाइड कर जाएगा ना। तो ये तो प्रॉपर्टी बता ही चुके हैं कि ये पूरा जो देखो एक एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर ये है, तो ये ए डी जो है, ये ए डी और ये ए बी, ये ए बी पूरा किस पे चला जाएगा, बी सी पे चला जाएगा। और ये ये ए बी पूरा, अच्छा इसको इस पे डालना है ना, तो ये पूरा ए बी किस पे चला जाएगा, इस पे चला जाएगा। और ये पूरा ए सी किस पे चला जाएगा, क्योंकि ये वाला इस पे जा रहा है, ये वाला पूरा इस पे जाएगा ना। देखो मैं समझा देता हूँ एक बार और। मान लो ये ट्रायंगल था, इसको ऐसे आगे की तरफ खींच दिए, ये ए, ये बी, ये सी, और इसका एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर ये 90 डिग्री का एंगल था, ठीक है। तो एक एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर ये था, ये बी था, ये मान लो डी है, तो ए डी जो है ये इस पे चला जाएगा। क्यों ए डी जाएगा इस पे? नहीं, ये वाला साइड इस पे जाएगा, क्योंकि ए से सिर्फ दो रेखाएं जा रही हैं ना, एक ये जा रहा है, एक ये जा रहा है और एक ये जा रहा है। एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर किसके बीच में? इसके इसके बीच में ना। एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर किसके किसके बीच में? इन दोनों भुजाओं के बीच में, एक तो इसके बीच में और एक इसके बीच में। तो ये साइड पूरा इस पे चली जाएगी, यानी इस पे नहीं, इस पे, ये वाले साइड पूरा इस पे चली जाएगी, ठीक है। किस पे चली जाएगी? ए बी चली जाएगी बी डी पे, और ए डी पे क्या जाएगा? ए सी, ये ए डी है, ठीक है, ए बी हो गया ना, और ए बी चली गई बी डी पे, और ये पूरा जो ए सी है ये किस पे चला जाएगा? ये पूरा ए सी जो है ये चला जाएगा बी डी तो कर दिए ना, किस पे चला जाएगा? डी सी पे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? भाई यही तो साइड से बनना है ना, एक ये वाला साइड हो गया, एक ये वाला साइड हो गया और एक ये वाला साइड हो गया, इन्हीं दो से बनना है ना। तो ये वाली जो चीज़ है ये ओरिजिनल ट्रायंगल की थी, ओरिजिनल ट्रायंगल की थी ना, तो ए बी और ए सी इन दोनों लाइन, ये चूंकि ये आगे खींची गई थी तो इसका एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर ये था, इन्हीं दोनों लाइन से बना है जब ये, तो ए सी हो गया और ए बी हो गया, यहाँ ए सी हो गया, यहाँ ए बी हो गया। ए सी किस पे जाएगा? ये बड़ा वाला साइड है ना, तो पूरे बड़े वाले पे चला जाएगा, डी सी पे चला जाएगा। और ये छोटा वाला है ना ए बी, तो ए बी के पास कौन सा साइड है? डी बी है, तो उस पर चला जाएगा बी डी। वैल्यू पुट कर दो, ए बी की वैल्यू क्या दी गई? ए सी की वैल्यू पच्चीस है, इसकी वैल्यू तो पच्चीस है, ए बी की वैल्यू चौबीस है, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई? चौबीस हो गई। यहाँ लिख देते हैं ए बी की वैल्यू क्या है? चौबीस है, और ए सी की वैल्यू पच्चीस है। यहाँ बी डी और डी सी, पूरा बी डी हो गया ये और ये डी सी हो गया।
देखो बी सी की वैल्यू तो सात है, ये सात था, ये पच्चीस था, ये चौबीस था। अब देखो तो ये जब सात है, ये चौबीस है तो ये चौबीस यूनिट होना चाहिए और पूरा पच्चीस यूनिट होना चाहिए। यानी गैप कितने का है? एक यूनिट का गैप है ना, एक सेंटीमीटर की वैल्यू क्या है? एक यूनिट का गैप है ना, एक यूनिट की वैल्यू सात है, एक की वैल्यू सात है, तो क्या पूछा? बी डी की वैल्यू पूछा है, तो बी डी की वैल्यू क्या है? चौबीस के कॉरस्पॉन्डिंग जाएगा ना, तो सात गुणे चौबीस हो जाएगा, यानी सात दूना के चौदह, एक सौ चालीस और चौका अट्ठाईस, एक सौ अड़सठ। आंसर। ये लास्ट क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन में मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है।